Hello ji, Asalam-o-Alikum and welcome back to my channel. कैसे हैं जी आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे और वेलकम करती हूँ मैं आप लोगों को अपने dailyvlog सीरीज़ के एपिसोड 10 में। तो सुबह होते ही मैंने व्लॉग भी शूट करना स्टार्ट कर दिया था और फिर मैं आ गई थी वॉक करने। अब मुझे ये मत कहना कि मैं मर मर के वॉक करती हूँ। खैर जी, मैंने मोबाइल को साइड पे करके सुकून से वॉक कर ली थी और फिर मैं आ गई थी किचन में और मैंने चढ़ा दी थी चाय। किस किस की सुबह ना चाय के बिना नहीं होती है, ज़रा comments में बताओ कौन कौन है वो लोग जो चाय पीते हैं इस तरीके से, क्योंकि उन्हें नशे ही कहा जाना चाहिए। खैर जी, मैं आ जाती हूँ अपने गार्डन में और सुबह सुबह सब्ज़ा देख के आंखों को सुकून मिलता है। ये चीज़ें ना आप लोग भी ट्राई ज़रूर करना। और आजकल सुबह सुबह जो धूप निकलती है वो बड़ी मीठी मीठी सी होती है, क्योंकि सर्दियाँ आ रही हैं। किस किस की तरफ ना सर्दियाँ आ चुकी हैं comments में मुझे बताना। फिर मैंने आकर करी अपने रूम की सफाई, अपने काम शाम कंप्लीट किए और दोबारा गार्डन में आ गई थी, क्योंकि जो हमारे मॉस रोज़ के प्लांट्स हैं ना वो अच्छी सी धूप में खिलते हैं। और देखो ज़रा कितने प्यारे फ्लावर्स हैं और मेरे पास तो काफ़ी सारे कलर्स हो गए हैं। साथ ही मैंने ये कीड़े देखे, अच्छा ये कीड़े नहीं हैं, ये ना बाद में चेंज हो जाते हैं बटरफ्लाई के अंदर। बहुत प्यारी बटरफ्लाई बनती हैं। और फिर मैंने एक और चीज़ भी देखी और वो है जी तितली के अंडे। किस किस ने ये रेल में देखे हैं comments में बताना। बाकी यहाँ पे मैंने पूरी कोशिश की है कि फोकस हो जाए और आप लोगों को नज़र आ जाए। ये जो वाइट वाइट डॉट्स नज़र आ रहे हैं ना, ये बटरफ्लाई के एग्स हैं। अगर आप घर में प्लांट्स लगाओगे तो ये चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। फिर मैं अपनी बतखों को चेक करने आ गई थी और जो हमारी वाइट वाली बतख है ना, ये तकरीबन कोई 3-4 दिन ऐसे ना इसकी कुछ कंडीशन अजीब सी थी। और फिर हमें लगा कि ना ये बेचारी अंधी हुई है एक आंख से, और ये देखो इसकी एक आंख से इतना ज़्यादा फ्लूइड निकल रहा था और ये इतने दिनों से इतनी ज़्यादा परेशान थी, तंग थी। तो फिर जी ये बेचारी अंधी है, अब ये खा भी नहीं पा रही थी कुछ इतने दिनों से और इसकी कंडीशन और ज़्यादा ख़राब होती जा रही थी। तो हमने क्या किया कि इसका अल्लाह अकबर करवा दिया। समझ आ रही है ना हम लोगों ने क्या किया है, ठीक है। अगर आप लोगों को समझ आ गया तो वहीं ठीक है। बाकी अब मैं आप लोगों को क्या इसकी इमोशनल स्टोरी सुनाऊँ, इमोशनल व्लॉग्स बनाने का मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं करता, इसलिए मैं आ जाती हूँ किचन में। तो सोचो ज़रा आज मैं क्या बना रही हूँ। मैं बना रही थी आलू अंडे। भी सबको बनाने आते होंगे लेकिन सबकी रेसिपी अलग होती है ना। मैंने सोचा अपने वाली रेसिपी भी आप लोगों से शेयर करते हैं। तो मैंने सबसे पहले ऑयल लिया था और ऑयल में डायरेक्ट मैंने डाल दिए थे टमाटर, क्योंकि मुझे टमाटर सॉफ्ट ज़्यादा चाहिए थे। जब हम लोग प्याज और टमाटर साथ डालते हैं तो दोनों चीज़ें ही सॉफ्ट हो जाती हैं, लेकिन मेरा दिल कह रहा था ना टमाटर एकदम नज़र ही नहीं आने चाहिए और प्याज प्याज नज़र आने चाहिए, लेकिन टमाटर का फ्लेवर भी अच्छा होता है।
तो साथ ही फिर मैंने नमक पहले डाला था और उसके बाद मैंने यहाँ पे डाली थी हल्दी और मिर्ची। अब इस मसाले को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये हरी वाली मिर्ची। आपने नहीं ऐड करनी है तो आप लोग ऐड ना करो। और फिर जी हम इसके अंदर आलू ऐड करेंगे जो कि हम ना थोड़े पतले पतले से कट करेंगे ताकि अच्छे तरीके से ना भुनाई करते हुए ना वो अच्छे तरीके से पक जाने चाहिए। किस किस को ये चीज़ लगती है कि अगर आप आलू की भुनाई करते वक्त थोड़ा सा पानी डालो ना ताकि वो जले ना, तो उल्टा आलू जो है वो सख्त पड़ने लग जाते हैं और वो <laughs> पकते ही नहीं है, सॉफ्ट ही नहीं होते। इसलिए अब आप लोगों ने कोशिश करनी है कि जितना हो सके इसकी भुनाई कर लो और पानी आप लोगों को ऐड करना ही ना पड़े। लेकिन अगर ज़रूरत पड़े तो आप लोग ऐड कर सकते हो। जब आप लोगों के आलू जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे तब आप लोगों ने अंडे ऐड कर देने हैं अपने हिसाब से। हम लोग अंडे कम और आलू ज़्यादा रखते हैं आलू अंडे के अंदर। और उसके बाद बारी आती है सबसे ज़्यादा मैजिकल चीज़ की, यानी धनिया की। अच्छा, जब आप लोग अंडे के अंदर ना ऐड करते हो तो आप लोगों ने फ्लेम जो है ना वो अच्छी खासी कर लेनी है और फिर ना चम्मच को इस तरीके से हिलाते जाना है ताकि ना अंडा एक साइड में भी ना हो जाए और अच्छे से कुक भी हो जाए। जब अच्छे सी फ्लेम हो गई ना तो वो भुनाई हो जाती है, तो अंडा अच्छे से पक जाता है, ठीक है। और हरा धनिया खूब सारा नहीं डालेंगे तो मज़ा ही नहीं आएगा। भी हम लोग घर पे जो भी बना लें, लेकिन बच्चों ने तो बाहर से पिज़्ज़े मंगा के खाने होते हैं। तो ये जो है ना हमारी अवाम ने पिज़्ज़े मंगा के खाया। फिर मैं आ गई थी अपने भाई से मिलने के लिए अम्मी की तरफ, और फिर हम लोगों ने भी अपने अपने असली रूप दिखाए और हम लोगों ने मंगाया था नान पकौड़ा। नान पकौड़ा किस किस को पसंद है कमेंट में मुझे ज़रूर बताना। और आजकल ना ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है ना। मतलब मेरा ऐसे होता है कि कुछ अरसे में कुछ खाओ ज़्यादा और कुछ में कुछ। और यहाँ पे मैंने ना सोचा था कि लास्ट क्लिप मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, हमारा दिन जो है वो एंड हो गया, लेकिन फिर मुझे जोश चढ़ जाता है कभी कभी रात को, और फिर मैंने सोचा कि फिर मैं ना जाके कुछ प्लांट्स लगाती हूँ। अच्छा, मैंने अम्मी को कुछ सीड दिए थे सीजनल फूलों के, तो वो अम्मी ने नहीं लगाए थे, तो मैंने सोचा आज उनको लगाते हैं। और फिर यहाँ पे एग शेल्स भी हैं। अच्छा, एग शेल मैं अपने घर में ना कंपोस्ट बिन में डाल देती हूँ, लेकिन अम्मी के घर पे क्योंकि कंपोस्ट बिन नहीं है तो हम कलेक्ट कर लेते हैं, थोड़े से ड्राई हो जाते हैं तो हम लोग डायरेक्ट इनको गमलों में डाल देते हैं। आपके पास टाइम है तो आप लोग इसको ग्राइंड करके इसका चूरा चूरा यानी पाउडर पाउडर भी डाल सकते हो, लेकिन टाइम नहीं है ना तो आप लोग ना डेली का अंडा भी अपने गमलों में डाल सकते हो। कुछ लोगों को ये बुरा लगता है तो थोड़ी मेहनत कर लेना, उसका पाउडर बना लेना। अच्छा, यहाँ पे थोड़ी मिट्टी जो हमारी कुछ गमलों की ख़राब हुई हुई थी तो उसकी गोडी की मैंने इसे आप लोग क्या कहते हो बताना। ये मिट्टी जो थी वो सख्त थी तो फिर उसको पानी वगैरह डाला। उसके बाद मैंने सीड ऐड किए थे। सीड जो होता है ना वो एक एक जो लोग लगाते हैं उस तरह से मुझे जो है वो लगाना नहीं आता। एक तो बार मैंने ट्राई किया था, मेरा जो है वो रिजल्ट अच्छा नहीं आया था, तो अब मैं ना ऐसे डाल देती हूँ सीड, ठीक है ना। ये देखो इस तरीके से हाथ में लियो और थोड़े थोड़े गमलों में सारे मिक्स सीड डालते जाओ, क्योंकि पता नहीं होता ना कहाँ पे कौन सा सीड जो है वो ग्रो कर जाए। मुझे तो वो वाला नहीं आता है, मतलब जितने सीड डालो उतने प्लांट्स मिल जाए, मेरे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ।
खैर ट्राई ट्राई अगेन करते रहेंगे तो कभी ना कभी तो हो ही जाएगा। काफ़ी लोगों को जो है वो गार्डनिंग जो बहुत महंगी हॉबी लगती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप कुछ प्लांट्स लगाओ और जो अपने गार्डनर फ्रेंड्स बनाओ और फिर आपके पास बहुत सारे प्लांट आ जाएंगे और हर किस्म के प्लांट्स आ जाएंगे, वो आहिस्ता आहिस्ता आप लोग सीख लोगे। अच्छा, मैं किसी भी चीज़ के ऊपर अलग से वीडियो नहीं बनाती, जैसे कंपोस्ट के ऊपर, गार्डनिंग के ऊपर या स्नेक प्लांट की प्रोपिगेशन हो गई। तो अगर आप लोगों को कोई भी वीडियो अलग से चाहिए हो तो कमेंट्स में बता दिया करो, क्योंकि मैं व्लॉग बनाती हूँ तो जो काम मैं जिस दिन कर रही होती हूँ मैं उसी चीज़ को ही आप लोगों से शेयर करती हूँ। और मेरे जहन में यही होता है कि आप लोगों ने पिछले व्लॉग देखे हुए हैं तो कल वाली बात आप लोगों को पता होगी, लेकिन किसी को अगर नहीं पता होती तो वो फिर मुझसे पूछ लिया करो। जैसे ये देखो, अगर आपके पास एक स्नेक प्लांट है तो आप उसके एक पत्ते के तीन कट करके ना तीन स्नेक प्लांट बना सकते हो। और ये जो है ना मॉस रोज़, इसको तो आप लोगों को पता ही होगा कि आप कहीं पे भी उगा सकते हो, ये हर जगह उगाती है और इसके फ्लावर्स बहुत प्यारे लगते हैं। साथ ही मैंने आज ये कंप्लीट किया था कुरान पाक का कवर, तो ये मुझे बहुत प्यारा लगा था, तो मैंने सोचा आप लोगों से शेयर करते हैं। बाकी इसका प्यारा सा फ़ोटोशूट अलग से शेयर करूँगी।